Hello and welcome back viewers. आपने पूछा है गवर्नमेंट मेडिकल में जो loco pilot की post है उसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और आपकी आंखों में नंबर है, तो क्या आप लेज़र से ठीक करा के उसमें जा सकते हैं या नहीं? तो ये तो बहुत ही पक्का है कि railway के जो मेडिकल हैं वो दूसरे डिफेंस के मेडिकल की तरह ही बहुत स्ट्रिक्टली होते हैं और उसमें आंखों की अच्छे से जांच की जाती है। लेकिन हाँ, कुछ हमारे भारत में ऐसे सेंटर्स हैं जो कि आंखों की कुछ अपडेट टेक्नोलॉजी को लेकर आए हैं और उनसे आंखों को ठीक करते हैं, और उनका ये दावा रहता है कि अगर आप इन post के लिए अप्लाई कर रहे हैं और उस प्रोसीजर को करा के जाते हैं तो आप वहाँ पर क्वालिफाई हो सकते हैं। अब चाहे उस मेडिकल में आपकी आंखों की कितनी भी अच्छे से जांच कर ली जाए कि आपने कोई प्रोसीजर पहले कराया है या नहीं, या लेज़र कराया है नहीं, चाहे वो स्लिट लैम्प से चेक कर लें, चाहे torch से देखें या फिर रेटिनोस्कोपी करें या कोई और जो भी मेथड वो यूज़ करते हैं उससे देखें, तो उससे वो नहीं पता चलती। यानी उन सेंटर्स का दावा ये रहता है कि इसको कराकर आप आसानी से जा सकते हैं। इसमें अगर आप ये पूछे कि ये कहाँ कराना है, तो इसमें सबसे अच्छा मैं वो पॉपुलर आपको बताऊंगा आई सेवन हॉस्पिटल जो कि दिल्ली में है, और उसमें जो डॉक्टर राहिल हैं वो इसको करते हैं वहाँ पर, और वो खुद इसकी अवेयरनेस भी लोगों को देते हैं कि अगर आपको इसमें जाना है तो इस तरीके के प्रोसीजर से आप वहाँ पर अपेयर कर सकते हैं। बाकी की इन्फॉर्मेशन अगर आपको इंडिविजुअल उनसे मिलकर लेनी है तो जाहिर सी बात है कि आपको वहाँ पर एक बार विजिट करनी चाहिए, because ये करियर का सवाल है आपके, तो आप वहाँ से पूरी जानकारी ले भी सकते हैं। तो अगर आप कोई फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं इस तरीके की जॉब में अप्लाई करने की, तो एक बार आपको उन सेंटर्स पर ज़रूर विजिट करनी चाहिए जो इन तरीके के प्रोसीजर्स को करते हैं, और उनसे पूरी एक बार जानकारी अच्छे से लेनी चाहिए। अपनी आंखों का एक बार चेकअप जरूर करा लेना चाहिए, जिससे आपको पूरा क्राइटेरिया पता चल जाए और आँख की भी पोजीशन पता चल जाए कि इसमें कैसा और कितना अच्छे से इंप्रूवमेंट आ सकता है और कितने दिन के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में उनका ये कहना रहता है कि अगर आपको इस प्रोसीजर को कराना है तो प्रोसीजर और फिर मेडिकल के बीच में कम से कम एक महीने का अंतर होना चाहिए, जैसे कि आँख में किसी तरीके की कोई कॉम्प्लिकेशन उस समय ना हो जब आप मेडिकल में जाएं। तो आ, बाकी की इन्फॉर्मेशन आप ज़रूर वहाँ से कलेक्ट करें और वहाँ एक बार ज़रूर विजिट करें, जिससे कि आपके ये सारे डाउट्स क्लियर हो, because ये लाइफ का और करियर का सवाल है। तो इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट्स हैं और आप कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें। अदर कोई प्रॉब्लम है आपकी तो हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट करें। अगर आपको यहाँ के अच्छा लगा तो लाइक बटन जरूर दबाएं और सब्सक्राइब करके हमसे कनेक्ट हो, जिससे कि आगे अपडेट रहे। तो मिलते हैं नई वीडियो में। See you in next video and bye bye.